Exercise 1E question number 10, divide the sum of 65/12 and 8/3 by their difference. माने इन दोनों का जो सम है, जो नंबर्स लिखे हुए हैं, इनके सम को इनका जो डिफरेंस आएगा उससे डिवाइड करना है। ये दोनों का जो सम आएगा उसको इन दोनों का जो डिफरेंस आएगा माने माइनस करने पर आएगा उससे डिवाइड करना है। तो इसको हम टू मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। तो जिसका फर्स्ट मेथड अगर हम करना चाहें तो देखिए किस तरह से करेंगे। फर्स्ट मेथड से दोनों मेथड आपके राइट हैं, तो जैसे फर्स्ट मेथड से करने जा रहे हैं इसको अप्लाई कर सकते हैं, दोनों सही हैं। तो फर्स्ट मेथड में क्या अप्लाई किया आपने कि जो दस सम आप है इन दोनों का सम निकाल लिया, the sum of 65/12 and 8/3, इन दोनों का सम निकालने जा रहे हैं। तो इन दोनों का सम क्या आ जाएगा देखिए, तो ये इक्वल हो जाएगा 65/12 प्लस 8/3, इन दोनों नंबर को ऐड करना है। तो 12 और 3 का एलसीएम कितना आ जाएगा, तो इसका जो बड़ा नंबर है 12, 12 12 से भी डिवाइड हो, हो जाता है, 3 से भी डिवाइड हो जाता है, इसका मतलब 12 जो है एलसीएम हो गया, तो इसका एलसीएम कितना हो गया 12। अब 12 से 12 को डिवाइड किया वन टाइम, 1 का 65 मल्टीप्लाई करेंगे तो 65 आ जाएगा, प्लस 3 से 12 को डिवाइड करेंगे 3 4 या 12, 4 टाइम्स, 4 से 8 को मल्टीप्लाई करेंगे तो 4 8 या 32। अब देखिए प्लस करते हैं इसको, तो 5 2 7 6 3 9, तो 97/12 आ गया। ये आपका क्या निकला है, the sum of 65/12 and 8/3 equal to कितना आ गया, 97/12 आ गया। और इनका अब डिफरेंस भी निकाल लें, तो देखिए अब आगे हम डिफरेंस निकालने जा रहे हैं, तो the difference of the difference of 65/12 and 8/3, इन दोनों का डिफरेंस निकालने जा रहे हैं। तो देखिए डिफरेंस निकालेंगे तो 65/12 माइनस 8/3, इसमें भी आपको एलसीएम लेना पड़ेगा। तो 12 और 3 का एलसीएम कितना आ गया, 12 आ गया। अब 12 से 12 को डिवाइड करेंगे तो वन टाइम 1 का 65 मल्टीप्लाई करेंगे तो 65 माइनस 3 का, 3 से 12 को डिवाइड करेंगे 3 4 या 12, 4 टाइम्स, 4 का 8 में मल्टीप्लाई करेंगे 4 8 या 32। तो देखिए ये आपका क्या आया आ गया, ये आ गया 65 में 32 माइनस करें तो 5 में 2 माइनस करेंगे 3 आ जाएगा, और 6 में 3 माइनस करेंगे 3, 33/12 ये निकल आया, ये निकल आया इसका डिफरेंस। सम ये निकल आया था 97/12 और डिफरेंस आ गया 33/12। अब इसमें जो सम आया है तो now divide, आप करेंगे क्या, डिवाइड जो सम आया कितना आया 97/12 बाई डिफरेंस कितना निकला थर्टी थ्री अपॉन ट्वेल्व, माने नाइन्टी सेवन अपॉन ट्वेल्व को इससे डिवाइड करना है, तो इसको हम राइट कर लें तो ninety seven upon twelve divide का साइन लगाएंगे thirty three upon twelve equal, अब इसको मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे डिवाइड साइन को, तो ninety seven upon twelve divide sign को मल्टीप्लाई में चेंज किया तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा तो ट्वेल्व अपॉन थर्टी थ्री। देखिए ट्वेल्व से ट्वेल्व कैंसिल हो गया, ट्वेल्व वन जा वन, ट्वेल्व वन जा वन। अब ये किससे कैंसिल हो रहा है क्या, तो कैंसिल नहीं हो रहा है, तो 97 का वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो 97 आ जाएगा अपॉन थर्टी थ्री वन जा थर्टी थ्री, तो 97 अपॉन थर्टी थ्री ये डिवाइड करने पर आ गया, यही आंसर हो गया आपका। तो क्वेश्चन नंबर 10 को सेकंड मेथड से भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे सेकंड मेथड से, तो divide the sum of 65 upon twelve and eight upon three by their difference. तो इसको डायरेक्ट लिख सकते हैं, कैसे, माने 65 अपॉन ट्वेल्व और एट अपॉन थ्री, इन दोनों का जो सम है, सम मीन्स प्लस किया, इसको डिवाइड करना है। डिवाइड किससे करना है, दियर डिफरेंस, इनका जो डिफरेंस आएगा तो इनका डिफरेंस क्या हो जाएगा 65 upon twelve minus eight upon three. माने इन दोनों के जो सम को है, सम को डिवाइड करना है किससे, इनके डिफरेंस से डिवाइड करना है। तो इसको एक साथ आपने राइट कर लिया तो इक्वल क्या हो जाएगा, तो इसमें एलसीएम आ जाएगा, जो फर्स्ट ब्रैकेट में ट्वेल्व आ गया एलसीएम, ट्वेल्व और थ्री का ट्वेल्व आया एलसीएम, ट्वेल्व से ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व वन टाइम, वन का सिक्सटी फाइव में मल्टीप्लाई किया तो सिक्सटी फाइव वन जा सिक्सटी फाइव प्लस थ्री फोर जा ट्वेल्व, फोर टाइम्स फोर एट जा थर्टी टू डिवाइड बाई, इसका भी एलसीएम ले लें तो ट्वेल्व आ जाएगा एलसीएम, ट्वेल्व से ट्वेल्व को डिवाइड किया वन टाइम, वन का सिक्सटी फाइव मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी फाइव आ जाएगा, माइनस थ्री फोर जा ट्वेल्व फोर टाइम्स फोर एट जा थर्टी टू। अब सिक्सटी फाइव और थर्टी टू को ऐड करेंगे तो five two seven six three nine, तो ninety seven upon twelve divide by sixty five में थर्टी टू को माइनस करेंगे तो फाइव में टू माइनस किया थ्री आया, और सिक्स में थ्री माइनस किया थ्री आया, तो थर्टी थ्री अपॉन ट्वेल्व हो गया। अब इसको आगे सॉल्व करना है तो ninety seven upon twelve divide sign को मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा तो ट्वेल्व अपॉन थर्टी थ्री। देखिए ट्वेल्व और ट्वेल्व कैंसिल हो जाएगा तो ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, और ये कैंसिल हो नहीं रहा किसी से, नहीं कैंसिल हो रहा है तो सीधे मल्टीप्लाई करके लिख दें तो 97 और 1 का मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा 97 अपान 1 और 33 का मल्टीप्लाई 33, तो 97 upon thirty three is the answer. तो ये सेकंड मेथड से सोल्यूशन आ गया, और वो आपने फर्स्ट मेथड से अलग अलग सम और डिफरेंस निकाल करके फिर उनको डिवाइड किया था, तो दोनों आपके राइट हैं, किसी मेथड से कर सकते हैं।